So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Indian Oil Corporation लिमिटेड और इसके डिविडेंड और RIGHT ISSUE के बारे में भी हम डिस्कशन करने वाले हैं और एक BUYBACK स्टॉक जो देने वाला है तगड़ा बोनस, तो उसको लेकर भी हम डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल The Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप मेरे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पर आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी की काफ़ी कुछ अपडेट्स मिलने वाली है, तो प्लीज़ जाकर एक बार चेकआउट जरूर करना और वीडियो को भी एंड तक देखना। तो वीडियो की शुरुआत हम करने वाले हैं Indian Oil Corporation लिमिटेड के साथ। स्टॉक की बात करें तो 123.60 रुपीज़ के अराउंड तक की क्लोजिंग शेयर ने दी है। वही अगर हम बात कर ले तो स्टॉक 55 पैसे के अराउंड गिर भी चुका है, बट स्टॉक अगर देखें स्टील अभी भी एक स्ट्रॉन्ग शेयर्स है और काफ़ी हद तक अगर देखें स्टॉक में स्टील स्ट्रॉन्ग लेवल्स भी क्रिएट हो रहे हैं। उन लेवल्स को देखकर ऐसा लगता है कि स्टॉक में आने वाले टाइम में आपको हर शेयर पर अठारह रुपये तक का फ़ायदा भी हो सकता है। तो फ़ायदा आपको कैसे होगा तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। और इसके RIGHT ISSUE को हम देख लेते हैं पहले RIGHT ISSUE की क्या न्यूज़ है। तो यहाँ पर अगर देखें कंपनी ने RIGHT ISSUE के बारे में पहले ही काफ़ी बड़ी अपडेट्स दे दी थी। पहले ही कंपनी ने क्लियर कर दिया है कि RIGHT ISSUE जो है यहाँ पर आपको मिलने वाला है और RIGHT ISSUE आपको जल्द ही मिलेगा। यहाँ पर अगर देखें state run Indian Oil Corporation on Friday said that's its board has approved raising up to 22,000 crore via right issue. तो कंपनी जो है यहाँ पर जो RIGHT ISSUE है उसके थ्रू लगभग 22,000 करोड़ का फंड रेज करेगी। तो ये बड़ी चीज़ है, फंड रेज करने वाली है 22,000 करोड़ का, तो इसके बारे में आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है। और साथ ही अगर एक चीज़ मैं अगर कहूँ तो कंपनी अगर देखें तो ये RIGHT ISSUE की न्यूज़ अगेन उठ सकती है जनवरी और फरवरी के मंथ में, क्योंकि इसके क्वार्टरली रिजल्ट्स उसी पीरियड में अनाउंस हो गए। और साथ ही अगर देखें कंपनी उसी पीरियड में डिविडेंड भी देती है, तो हो सकता है या तो डिविडेंड मिलेगा तगड़ा या फिर RIGHT ISSUE मिलेगा। तो डिविडेंड मैं इतना स्ट्रॉन्ग क्यों बोल रहा हूँ, इतना हम इतने पॉजिटिव क्यों है, स्ट्रांगली पॉजिटिव हम इसीलिए है क्योंकि यहाँ पर जो डिविडेंड का डाटा है, डिविडेंड का डाटा यही चीज़ इंडिकेट करता है कि हाँ हमें यहाँ पर कहीं ना कहीं फरवरी के अराउंड एक बड़ा अनाउंसमेंट होता हुआ नज़र आ सकता है। क्योंकि जब जुलाई के महीने के अराउंड अराउंड ही कंपनी की ओर से एक बड़ा अनाउंसमेंट हुआ था RIGHT ISSUE का कि यहाँ पर जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है IOC के, उनकी ओर से एक बड़ा अप्रूवल दे दिया गया है कि कंपनी आगे RIGHT ISSUE देने वाली है। तब यहाँ पर कंपनी ने अगर देखें डिविडेंड दिया था बट RIGHT ISSUE का अनाउंसमेंट अभी तक नहीं हुआ था। सॉरी, अनाउंसमेंट जो इसकी डेट है, RIGHT ISSUE की जो डेट है उसका अनाउंसमेंट नहीं हुआ था। तो यहाँ पर अगर देखें इसका हिस्टोरिकल डाटा अगर देखें डिविडेंड का, तो कंपनी अभी तक 38 बार डिविडेंड दे चुकी है। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो 9 फरवरी 2022 कंपनी ने डिविडेंड दिया है। 2023 में डिविडेंड हमें फरवरी के मंथ में नहीं मिला कि रीज़न ऑफ RIGHT ISSUE. और वही अगर देखें थोड़ा हम और पीछे चले 2021 के मार्च और 2021 के फरवरी दोनों ही महीने हमें डिविडेंड मिला था।
2021 की बात करें तो दो सॉरी 2020 के मार्च में ही हमें डिविडेंड मिला। कोविड के पीरियड में भी कंपनी ने मार्च के राउंड अराउंड ही डिविडेंड दिया। 2018 के फरवरी में डिविडेंड मिला, 2017 के मार्च में डिविडेंड मिला, 2017 के फरवरी में यहाँ पर अगेन डिविडेंड हमें मिलता है और 2016 के फरवरी में डिविडेंड मिला। तो डिविडेंड के मामले में अगर देखें कंपनी काफ़ी हद तक कंसिस्टेंट है। कंपनी अगर देखें डिविडेंड के मामले में काफ़ी हद तक पॉजिटिव है, काफ़ी हद तक कंपनी जो है डिविडेंड देती आई है। और वही अगर हम बात कर लें तो ये जो शेयर है वो या तो यहाँ पर जनवरी फरवरी के अराउंड या तो एक बड़े डिविडेंड का अनाउंसमेंट करेगी या फिर राइट इशू का अनाउंसमेंट करेगी, क्योंकि बाईस हज़ार करोड़ का फंड रेज काफ़ी बड़ी प्लानिंग है इस ओएमसी कंपनी की। और ओएमसी कंपनियों में अगर देखें टॉप पर आने वाला शेयर है। लास्ट ट्रेडिंग सीजन इसने एक सौ तेईस रुपये साठ पैसे के राउंड तक की क्लोजिंग दी है, पचपन पैसे के राउंड तक की गिरावट रही है शेयर में। पाँच दिनों की अगर बात कर ले तो एक रुपये बीस पैसे के राउंड यहाँ पर अगर आप देखो तो गिरावट रही। स्टॉक में एक महीने में पंद्रह रुपये चालीस पैसे के राउंड यहाँ पर अगर आप देखोगे तो स्टॉक में बढ़त रही है पिछले छः महीने में चौंतीस रुपये, बट एक महीने में स्टॉक ने बिल्कुल एक तगड़ी रिकवरी बता दी है। और इसी बेसिस पे हम बोल रहे हैं कि शेयर अगर देखें तो आने वाले टाइम में हमें हर शेयर पे अठारह रुपये तक का प्रॉफिट भी कमा कर दे सकता है। स्टॉक में वॉल्यूम भी काफ़ी अच्छे रहे हैं, कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े भी अगर देखें काफ़ी अच्छे रहे थे लास्ट ट्रेडिंग सीजन हमने जब देखे थे, और काफ़ी बड़ी डील्स भी इसने हाल ही में की हुई है। एक करोड़ के अराउंड तक का ट्रेड वैल्यू हमने देखा है। लास्ट ट्रेडिंग सीजन की मैं बात कर रहा हूँ, और वही अगर देखें यस्टरडे यानी लास्ट ट्रेडिंग सीजन से एक दिन पहले की तो एक करोड़ के अराउंड तक का ही ट्रेड वैल्यू था। टाटा पावर के साथ इसी महीने काफ़ी बड़ी डील हुई है। टाटा पावर, इंडियन ऑयल दोनों ने ही एक बड़ा एग्रीमेंट साइन किया है। लगभग अगर देखें तो वो दोनों मिलके 500 plus EV charging point establish करने वाले हैं। यहाँ पर अगर देखिए 500 प्लस ईवी चार्जिंग पॉइंट्स यहाँ पर स्टैब्लिश करेंगे। पेट्रोल पंप्स यहाँ पर टाटा पावर जो है IOC के पेट्रोल पंप पे ये 500 प्लस ईवी स्टेशन स्टैब्लिश करेगा। तो एक बड़ी न्यूज़ यहाँ पर है। तो ये जो छोटी-छोटी चीज़ें हैं वो काफ़ी हद तक जो है पॉजिटिव इम्पैक्ट डालती है किसी भी पर्टिकुलर शेयर में। और IOC में तो ऐसी चीज़ें होती आ रही है, ऐसे चीज़ें हम शुरू से ही देखते आ रहे हैं। और वही अगर हम बात कर ले इसके लेवल की तो पंद्रह पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पर मैं आपको अगर पहले बता दूं तो पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पर आपको काफ़ी कुछ चीज़ें यहाँ पर देखने को मिले, काफ़ी कुछ चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। स्टॉक में अगर देखें तो डाउन साइड की ओर से अच्छे सपोर्ट भी है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो स्टॉक में हमें सपोर्ट देखने को मिलता है। यहाँ पर अगर आप देख सकते हो एक सपोर्ट है, ऊपर से अगर आप देख सकते हो तो एक रिजेक्शन है, डाउन साइड की ओर से अगेन सपोर्ट है, अगेन रिजेक्शन है। तो एक proper upside down momentum stock में यहाँ पर क्रिएट हो रहे हैं। यहाँ पर अगर देखें हमने पहले भी एक rising wedge type channel stock में देखा, उसका ब्रेकडाउन आया, स्टॉक सीधा यहाँ पर एक फॉल बताता हुआ हमें दिखाई दिया है। तो एक गिरावट भी स्टॉक में आई है, अपसाइड डाउन मोमेंटम भी शेयर में देखने को हमें मिला है। वही अगर हम देखें स्टॉक में एक सपोर्ट यहाँ पर मिल सकता है, सपोर्ट के बाद स्टॉक ऊपर जा सकता है और यहीं पर सस्टेन करके स्टॉक जो है आने वाले टाइम में एक अच्छी ग्रोथ भी बता सकता है। तो इस पॉइंट के ऊपर भी आप यहाँ पर फोकस कर सकते हो। और बड़े टाइम फ्रेम पर अगर हम देखें तो शेयर ने बिल्कुल प्रॉपर तरीके से प्राइस एक्शन के बेसिस पे ही यहाँ पर वर्क किया है। प्राइस एक्शन को काफ़ी हद तक इसने रिस्पेक्ट दी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो क्लियरली स्टॉक में पहले तो एक राइजिंग वेज टाइप चैनल बनता है स्टॉक में और उसके बाद एक ब्रेकडाउन आया। ब्रेकडाउन के बाद स्टॉक में अगर आप देखोगे तो एक तगड़ा फॉल हमें देखने को मिला, यहाँ से एक बड़ी गिरावट भी हमने देखी। उसके बाद अगर देखें तो शेयर जो है डाउन साइड की ओर से एक अच्छा सपोर्ट लेता हुआ नजर आया। इस पॉइंट से रिजेक्शन था, इस पॉइंट से रिजेक्शन था, तो अगेन यहाँ से रेजिस्टेंस लिया और डाउन साइड की ओर से इसने अगेन सपोर्ट भी ले लिया। तो सपोर्ट रेजिस्टेंस हमें यहाँ पर देखने को मिल गया। और उसी के साथ अगर देखें स्टॉक में अपसाइड डाउन मोमेंटम भी हमने यहाँ पर देखे। तो यहाँ पर अगर स्टॉक जो है ऊपर की ओर का ब्रेकआउट अगर देता है तो यहाँ से शेयर में एक अच्छी तेजी आएगी। एटलीस्ट स्टॉक कल के दिन 125 तक तो जाएगा ही अगर ब्रेकआउट दे देता है तो। अगर सस्टेन करता है तो 122 के लेवल पे सस्टेन करेगा, जो काफ़ी हद तक इंपॉर्टेंट लेवल है। और यहाँ पर कैसे ये शेयर बड़े टाइम फ्रेम पर अगर हम देखेंगे अभी कैसे ये स्टॉक 140 रुपये तक जा सकता है, तो अभी भी मैं क्लियर वो कर देता हूँ। और अठारह रुपये कैसे आपको मिल सकता है वो भी मैं क्लियर कर देता हूँ। तो 140 का लेवल हमने इसीलिए भी डिस्कस किया है क्योंकि 140 के लेवल से स्टॉक पहले गिर चुका है। यहाँ पर अगर आप देखोगे एक सौ चालीस रुपये के लेवल पे इसने टाइम स्पेंड किया है और यहाँ से एक फॉल आया है। और अभी अगर देखें 122 के अराउंड ये ट्रेड कर रहा है। और यही अगर देखें आने वाला टारगेट हमारा एक सौ चालीस रुपये का है, तो यहाँ पर अगर 140 तक चले जाता है तो आपको अठारह रुपये तक का फ़ायदा आपको हर शेयर पे हो सकता है। तो इस पॉइंट के ऊपर भी आपको यहाँ पर फोकस रखना चाहिए। और वही अगर देखें डाउन साइड की ओर से अच्छे सपोर्ट भी है, डबल टॉप बन सकता है स्टॉक के ऊपर। और वही अगर देखें ब्रेकडाउन भी शेयर में हमें देखने को मिलता है और यही से सस्टेन करके जो है ये स्टॉक डाउन साइड की ओर आया था 122 के लेवल को ब्रेक करके। और वही अगर हम देखें तो स्टॉक में एक असेंडल टाइप ट्रायंगल भी क्रिएट हुआ और इसी के साथ हमें ब्रेकआउट भी मिला था, स्टॉक ने सस्टेन भी किया था। और वही अगर देखिए 122 का लेवल अगर ब्रेक हो जाता है तो स्टॉक आने वाले टाइम में एक सौ चालीस रुपये के लेवल को भी टच कर सकता है। तो इन पॉइंट्स के बारे में भी आपको यहाँ पर ध्यान देना है। अब बारी आती है एक ऐसे स्टॉक की जो यहाँ पर अगर देखें इन्होंने हाल ही में 30 करोड़ 40 लाख, यहाँ पर अगर देखें एक बड़ा अनाउंसमेंट हुआ था BUYBACK का। और वही अगर देखें यही कंपनी बोनस भी दे रही है। यहाँ पर कंपनी का नाम है सिंक्लेयर होटल लिमिटेड और इन्होंने हाल ही में इन्फॉर्म किया है, इसके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने हाल ही में कंपनी ने अप्रूव किया है एक बोनस का, वन एस टू वन का बोनस कंपनी ने दिया, देने जा रही है। तो एक बड़ी न्यूज़ यहाँ पर ये भी है कि कंपनी बोनस का अनाउंसमेंट कर रही है। सो आई होप वीडियो आपको हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इन शेयर्स का एक बार एनालिसिस भी कर लेना है। और आप साथ ही हमारे टेलीग्राम चैनल को।